Good morning dear students of class fourth, subject maths, topic tables and shares. ठीक है बेटा, आज हमारा क्वेश्चन नंबर अलेवेंथ है that is practice time. Practice time में हमें क्या दिया गया है? डिवीजन। क्या करना है हमें? डिवीजन। सबसे पहले हमें इसमें एक चीज़ याद रखनी है, जैसे हमें दिया है ट्वेंटी एट डिवाइडेड टू, तो इसको हमें याद रखने, हमें क्या करना है, हमें इसको बोलते हैं, इसको क्या बोलते हैं और इसको क्या बोलते हैं, पहले हमें ये समझना है। ये जो हमारे पास पहले एक रूल है वो है dividend divided divisor is equal to quotient, is equal to quotient. यानी कि जो ये ट्वेंटी एट है ये है डिविडेंड। ये क्या है बेटा? ये आपको अच्छे से याद रखना है हमेशा। इसको ट्वेंटी एट जो है इस साइड वाला, यानी जिसको डिवाइड किया जाता है, दैट इज कॉल्ड डिविडेंड। और टू जो है ये डिवाइज़र है। टू क्या है? डिवाइज़र। अब रही बात कोशेंट की, वो वो भी मैं आपको बताऊंगी स्टेप प्रॉपरली। देखो ट्वेंटी एट, ठीक है, इसको जब हम डिवाइड करेंगे किसके साथ, हमें टू के साथ। ये जो टू है इसको फिर से मैं लिखूंगी यहाँ पर, इसको डिवाइज़र बोलते हैं। क्या बोलते हैं बेटा इसको? डिवाइज़र। और ये जो ट्वेंटी एट है इसको डिविडेंड बोलते हैं। क्या बोलते हैं इसको बेटा? डिविडेंड। ये याद रखना। अब देखो, अब जब हम डिवाइड करते हैं टू वन ज़ा, हमें डिवाइड जब करना होता है हमें या तो ये हम लॉन्ग टर्म से कर रहे हैं, लॉन्ग, अगर हमें क्या करना होता है, हमें वो टेबल पढ़ना होता है जो डिविडेंड या तो उसके बराबर, डिविडेंड के बराबर हो या उससे कम हो, उससे बड़ा नहीं आना चाहिए। जैसे टू का टेबल पढ़ेंगे हम, पहले सिंगल सिंगल डिजिट करेंगे, टू वन ज़ा टू, टू टू ज़ा फोर, फोर तो बड़ा हो गया, अब वो टू के नीचे तो नहीं आएगा ना, तो हम उसे एक स्टेप पीछे जाएंगे। ठीक है बेटा, दैट इज टू वन ज़ा टू हो गया बेटा। अब टू माइनस टू करेंगे, वो हो गया जीरो। ठीक है, अब ऊपर से ऊपर क्या है? एट, हम ऊपर से क्या उतारेंगे? एट। क्या उतारेंगे बेटा? एट। अब हमें टू का टेबल वहां तक पढ़ना है जहां तक या तो हमें एट आए या एट से कम आए, ना कि एट से ज़्यादा। टू वन ज़ा टू आराम से आएगा, टू टू ज़ा फोर आएगा, टू थ्री ज़ा सिक्स, ठीक है, टू फोर ज़ा एट, टू फाइव ज़ा टेन, टेन आएगा एट के नीचे, शाबाश वेरी गुड, टेन नहीं आएगा।
तो हम क्या लिखेंगे? टू फोर ज़ा एट। क्या लिखेंगे बेटा? टू फोर ज़ा एट। फिर इसको माइनस करेंगे, ए यहाँ पे ज़ीरो है, कुछ भी नहीं है, एट माइनस एट ज़ीरो, ख़त्म। ये हमारा क्वेश्चन ख़त्म। ठीक है बेटा। अब जो देखो बेटा, ये जो ऊपर फोर्टीन है, जो हमें ऊपर फोर्टीन है, ये कोशेंट है। क्या है बेटा? इसको क्या बोलते हैं? Q U O T I E N T, इसको कोशेंट। अभी आपको यह अच्छे से समझ आ गया। ये ये जो है ये डिवाइज़र है, अंदर वाला जो है उसको डिविडेंड बोला जाता है, और जो आएगा हमारा आंसर दैट इज़ कोशेंट, और जो ये ज़ीरो है जो कुछ भी नहीं बचता that is called remainder, that is called remainder. ठीक है बेटा, ठीक। अब नेक्स्ट पार्ट, अब आपको पता चल गया डिविडेंड किसको बोलते हैं, डिवाइजर किसको बोलते हैं। Eighty six divided by seven, हम सेवन का टेबल पढ़ेंगे एट, एट के लिए। सेवन वन ज़ा सेवन, सेवन टू ज़ा फोर्टीन। क्या एट के नीचे फोर्टीन आएगा बेटा? नहीं आएगा। तो हम क्या करेंगे, सेवन वन ज़ा सेवन। ठीक है बेटा, इसको करेंगे माइनस। क्या करेंगे? Minus. Eight minus seven that is one. Eight minus seven क्या होता है? वन। अब ऊपर से हमें क्या उतारना है? क्या उतारना है? सिक्स। गुड। क्या उतारा ऊपर से हमने? सिक्स। अब हमें सेवन का टेबल पढ़ना है, या तो सिक्सटीन आना चाहिए या सिक्सटीन से कम। सेवन वन ज़ा सेवन, सेवन टू ज़ा फोर्टीन, सेवन थ्री ज़ा ट्वेंटी वन। सेवन थ्री ज़ा ट्वेंटी वन तो नहीं आएगा ना, तो हम क्या लिखेंगे? सेवन टू ज़ा फोर्टीन। वेरी गुड, सेवन टू ज़ा फोर्टीन। तो अब फिर माइनस करेंगे, six minus four two, one minus one zero. तो यहाँ हमारा क्वेश्चन ख़त्म हो जाता है। देखो बेटा, यहाँ टू है, अगर हम इसे और नहीं कर सकते थे क्योंकि जो हमारा डिवाइज़र है वो बड़ा है एज़ कंपेयर टू रिमाइंडर से। तो यहाँ आपकी एक और बात क्लियर होगी, ये बन गया रिमाइंडर। ठीक है, ये आपका पीछे था, ये हो गया रिमाइंडर। अब पता चल गया divisor, dividend, quotient and remainder. ठीक है, now next question, forty eight divided by four. पढ़ेंगे फोर का टेबल, फोर वन ज़ा, आराम से, फोर वन ज़ा फोर, इसको करेंगे minus, four minus four zero. ऊपर से क्या उतारना है बेटा? एट उतार दिया आराम से। अब फिर एट तक पढ़ना है टेबल, या एट के बराबर या एट से कम, ज़्यादा नहीं। फोर वन ज़ा फोर, फोर टू ज़ा एट, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, तो फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व तो नहीं आएगा, तो फोर टू ज़ा एट। ठीक है बेटा, ये ज़ीरो का ज़ीरो लिखो तो भी ज़रूरी नहीं है, ना लिखो तो भी ज़रूरी नहीं है। एट माइनस एट ज़ीरो, ख़त्म हमारा ये क्वेश्चन भी। ठीक है बेटा, then next part, sixty six divided six, सिक्स वन ज़ा सिक्स सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व तो नहीं ना लिखेंगे, सिक्स वन ज़ा सिक्स, ख़त्म। सिक्स माइनस सिक्स ज़ीरो, अब ऊपर से क्या उतारेंगे? सिक्स, फिर लिखेंगे सिक्स वन ज़ा सिक्स, तो सिक्स माइनस सिक्स ज़ीरो, ख़त्म, ठीक है। Then last part, ninety six divided by eight, या तो नाइन के बराबर या नाइन से कम या नाइन से ज़्यादा नहीं, सिर्फ नाइन से बराबर या नाइन से कम। एट वन ज़ा एट, एट टू ज़ा सिक्सटीन, सिक्सटीन तो नहीं ना आएगा नाइन के नीचे, एट वन ज़ा एट, नाइन में से एट निकाला, माइनस करेंगे, nine minus eight that is one. ऊपर से क्या रहता है उतारने के लिए, ये देखो मैं एरो बना रही हूँ ना, आप देखते होंगे ये एरो बना रही हूँ इसीलिए कि आपको पता चले कि मैंने कहाँ से सिक्स उतारा है। ऊपर से उतारा सिक्स, एट वन ज़ा एट, एट टू ज़ा सिक्सटीन, एट थ्री ज़ा ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर तो नहीं आएगा ना, तो आएगा एट टू ज़ा सिक्सटीन। और फिर सिक्सटीन माइनस सिक्सटीन वो ज़ीरो। ओके बेटा, आ गया समझ? Okay, thank you.